दोस्तों, स्वागत है आपका Sk Electrical channel में और मैं सुरेश sevalia. और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले प्लीज़ इस वीडियो को, और लाइक भी कर दीजिएगा आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो। ठीक है दोस्तों। दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको power factor के बारे में, क्या है power factor. आज देखते रहिए power factor के बारे में। और मैं आप power factor के बारे में, power factor क्या है, कैसा है, मतलब कि power factor किसे कहते हैं, power factor से जो लोगों को समझ में नहीं आता, आज इस वीडियो के माध्यम से आप बहुत कुछ जान पाओगे और आसानी से सीख पाओगे दोस्तों power factor के बारे में। ठीक है दोस्तों। दोस्तों स्टार्ट करने से पहले मैं कहूँगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और लाइक और कमेंट भी दे दें। लाइक कर लीजिएगा, कमेंट में लिख के बताएगा आपको कैसा लगा। और जो सब्सक्राइब पहले कर रखा उनको धन्यवाद है, और जो नए हैं वो भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें दोस्तों। टाइम टू टाइम आपको नया वीडियो मिलता रहेगा। और क्या है power factor, हम चलते हैं इस माध्यम से और सीखेंगे, आज आपको बताएंगे। और W W Sk sevalia dot com और भी सीख सकते हैं, मेरी website है और इससे आप बहुत कुछ देख सकते हैं website पे जाके Electrical के बारे में। तो चलो स्टार्ट करते हैं। टाइप ऑफ लोड्स। लोड्स तीन प्रकार के होते हैं दोस्तों, resistive load, indective load और Capesitive load. ठीक है दोस्तों, ये जो लोड है तीन प्रकार के होते हैं, इसमें बताएंगे पहले resistive load. Resistive load क्या होता है दोस्तों? Resistive load होता है, इसमें जो power factor के लिए बहुत बेस्ट होता है। इसकी जो power factor यूनिटी आती है, मतलब कि 0.99 से लेकर 1 इसकी यूनिटी आती है। Resistive load को आगे मैं आपको ग्राफ से बताऊंगा कि आप आगे समझ पाएंगे ग्राफ से। ठीक है दोस्तों। और ये resistive load के लिए कुछ एग्जांपल है, वो क्या क्या होते हैं, जैसे हीटर हुआ हमारा, हीटर resistive load के अंदर आता है। बल्ब हुआ, वो बल्ब हमारे resistive load के अंदर आता है। और भी है प्रेस वगैरह, जो भी चीज़ें गर्म होती है, वो जो गर्म होकर लाल हो जाती है लगभग लगभग, वो सारी चीज़ें resistive load के अंदर आता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों।
हाँ, मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ रही होगी Resistive load क्या है, और ये आपके लिए बहुत ही अच्छा वीडियो है। कृपया लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आगे देखते रहिएगा। इस वीडियो को स्किप ना करें, कृपया करके लास्ट शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए दोस्तों। तो ये है हमारा Indective load. Indective load में ऐसे लोड आते हैं दोस्तों जिसमें कोयल होती है, वाइंडिंग होती है दोस्तों, जैसे मोटर हुआ, और ये बहुत ही ख़राब लो कैपेसिटर के लिए, पॉवर फ़ैक्टर के लिए बहुत ही ख़राब है। इसको हम जोड़ने के, इसमें हम एक कैपेसिटर जोड़ते हैं तब जाके इसको मेंटेन कर पाते हैं Indective load को। आगे बताऊंगा मैं आगे। और Indective load है जो कि ये इसका जो पॉवर फ़ैक्टर है बहुत डाउन चला जाता है, इसी वजह से हमें के पॉवर फ़ैक्टर की ज़रूरत पड़ती है दोस्तों। इसी वजह से हम पॉवर फ़ैक्टर को ऐड करते हैं। तो मैं कहना चाहूँगा दोस्तों, इसको हम पॉवर फ़ैक्टर में ऐड करते हैं। वो जैसे मोटर हुई या वाइंडिंग वाला जो भी सिस्टम होते हैं, जो भी इक्विपमेंट होते हैं वाइंडिंग संबंधित, वो Indective load के अंदर आते हैं। जैसे मोटर वगैरह हुई हुई जैसे और भी इक्विपमेंट होते हैं जिसमें वाइंडिंग आती है। ठीक है दोस्तों, ये Indective load हुआ हमारा। तो Indective load मतलब कि ये पॉवर फ़ैक्टर के लिए तो बहुत ख़राब है ही, और इसमें जो होता है Current का ये इसमें लॉस हो जाता है दोस्तों, Voltage का लॉस हो जाता है दोस्तों। इसको पूर्ति करने के लिए हमें चाहिएगा एक Capesitive load. तो तीसरा आता है Capesitive load. वो क्या करता है, जो इन जो Indective load के अंदर <coughs> सॉरी जो इंडेक्टिव लोड के अंदर जो भी पॉवर फ़ैक्टर डाउन आता है उसको मेंटेन करने के लिए हम कैपेसिटर लोड Capesitive load के थ्रू हम कैपेसिटर ऐड करते हैं, जितना हमें उस Indective load को मेंटेन कर सके दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो मैं ये कहना चाहूँगा, आप देख रहे हो Indective load में क्या क्या आते हैं। सॉरी Capesitive load में एक कैपेसिटी कैपेसिटर्स आते हैं जो कि हमारे इसको लोड को ऐड करता है। दो मतलब लोड को क्या कैपेसिटर को ऐड करते हैं इसके अंदर, और जो भी Indective load में जो डाउन हुआ पॉवर फ़ैक्टर उसको पूरा करता है, उसकी पूर्ति करता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आप समझ रहे होंगे। फिर से बोल रहा हूँ, लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, और आगे तक देखते रहिएगा। तो दोस्तों आज मैं आपको इसी इसी के टॉपिक में थोड़ा सम, समझाऊंगा, और आगे मैं आपको दूसरी जो वीडियो लेके आऊँगा उसमें ग्राफ के बारे में समझाऊंगा। तो कृपया ये वीडियो अच्छी तरह समझ लीजिए। आगे वाली वीडियो आपको बहुत आसान कर देगी समझने के लिए, आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला है वीडियो। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों इसके बारे में। ये Current, किसी ये Current क्या होता है, ये तीन चीज़ें आपको ध्यान रखना पड़ेगा, Current, Voltage और Frequency. तो इन चीज़ों को भी आप समझ लेना चाहिए, क्योंकि इनके बिना पॉवर फ़ैक्टर का ज्ञान अधूरा है। इनको समझना भी बहुत ज़रूरी होता है। Current क्या होता है, Voltage क्या, Frequency क्या होती है, मुझे पता है आपको पहले से पता होगा, और जिनको नहीं पता है मैं उनको एक थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बता देता हूँ। ज़्यादा नहीं बताऊँगा उसके बारे में, बस थोड़ा सा ही मैं आपको बता पाऊँगा। तो, तो आप देखते रहिए वीडियो, और मैं आपको बताऊँगा पहले Current के बारे में। तो दोस्तों चलो बढ़ते हैं आगे। और ये Current क्या होता है, ठीक है दोस्तों, Current होता है किसी कंडक्टर या किसी चालक या कोई मान लो कोई तार है में इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है, उसी को हम विद्युत कहते हैं, विद्युत धारा कहते हैं, यानी Current कहते हैं। ठीक है दोस्तों, मतलब कि समझ लीजिए किसी तार के अंदर इलेक्ट्रॉन्स का बहना ही एक धारा होती है, ये Current होता है। ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा, थोड़ा सा बताऊँगा तो आप समझ जाइएगा। जो वीडियो बहुत लंबी हो जाती है अगर ज़्यादा बताऊँगा तो मैं। ठीक है दोस्तों, अब देखिए Voltage क्या होता है। किसी भी कंडक्टर में धारा को धक्का लगाने वाला या प्रेशर का काम करने वाला है Voltage होता है। यानी किसी में, किसी भी कंडक्टर में अगर कोई धारा, समझ रहे हो, यानी Current, Current को धक्का मारने का काम Voltage करता है। इसको मैं एक आपको एग्जाम्पल के तरीके से मैं बताना चाहूँ तो आप समझ सकेंगे। Voltage जैसे मान लो दो टंकियाँ होती है पानी की, मान लो, ठीक है, वो दोनों आपस में कनेक्टेड है। ठीक है दोस्तों, जो एक, एक टंकी में पानी डालेंगे तो वो जो पहले वाली टंकी से दूसरी टंकी में पानी जाएगा, तो जो पानी दूसरी टंकी में जा रहा है, मतलब कि जा ही रहा है, तो वो हमारा हो गया Current, और जिस प्रेशर से वो जा रहा है वो हो गया हमारा Voltage. मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा Current और Voltage. हम्म। तो दोस्तों यही कहूँगा कि आगे मैं आपको ग्राफ के बारे में समझाऊँगा, जो जितने भी लोड है इसके मैंने तीनों लोड के बारे में बताया, तो आप इस वीडियो पे बने रहें और मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में आई होगी वीडियो। और मैं आपको Frequency के बारे में बता देता हूँ। Frequency वो होती है जो किसी एक सेकंड में अपना करने वाला पूरा चक्र, यानी एक साइक एक सेकंड में कितना साइकिल करती है, कितना चक्कर करती है, वो इसका Frequency होता है। Frequency को हम हर्ट्ज़ में हर्ट्ज़ में नापते हैं, ये आवृत्ति होती है Frequency. तो दोस्तों हमारे घरों में जो भी बिजली आती है वो हमारे पचास हर्ट्ज़ की बिजली आती है, ठोको पचास साइकिल होता है उसमें। ठीक है दोस्तों, जो उसकी आवृत्ति होती है पचास हर्ट्ज़ होती है, क्योंकि वो एक सेकंड में पचास साइकिल पूरा करती है।
ठीक है, ये समझ लीजिएगा बस। आगे मैं आपको बताऊंगा लोड ग्राफ के बारे में समझाऊंगा, जो power factor को आप अच्छी तरह से संपूर्ण तरीके से आप power factor को समझ पाएंगे। इस वीडियो का मेरा फर्स्ट पार्ट है, अगले वाला मेरा सेकंड पार्ट रहेगा, जिसमें आपको बहुत अच्छी समझ, समझ में आने वाला है। पहले आप ये समझ लीजिएगा ये लोड और Current Voltage वगैरह ये है, ठीक है सुन। और मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा, और कुछ भी कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट में लिख के बता दीजिएगा, मैं आपको कमेंट से सोल्व कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, अगर आप नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि वीडियो लंबी हो रही है इसीलिए आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, thank you, धन्यवाद।